अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद हुसैन। दोस्तों, आज पंजाब के महान युवा गायक, ग्रेट सिंगर, हर नौजवान के दिल में छाने वाला सिद्धू मूसेवाला का पुण्यतिथि है। यानी कि आज के ही दिन में उसकी मृत्यु हुई थी। 29 मई 2022 को उसकी मृत्यु हुई। जरूर दबाएं। दोस्तों, सिद्धू मूसेवाला वो गायक था, वो सिंगर था, हर नौजवान के दिल में धड़कता था, हर नौजवान के जुबां पर उसके गाने होते थे। दोस्तों, सिद्धू मूसेवाला का फैन फॉलोइंग इतना ज़्यादा था, इतना ज़्यादा था, पूरे भारत से लेकर विश्व भर में उसको चाहने वाले बहुत ही ज़्यादा थे। उसको चाहने वालों का हाल देखिए, पाकिस्तान में उसके नाम पर एक होटल भी बना हुआ है। दोस्तों, ये खबर भी निकल कर आ रही है, पाकिस्तान के महान सिंगर राहत फ़तेह अली ने भी सिद्धू मूसेवाले के बरसी पर श्रद्धांजलि देते हुए एक कवाली गाया है। खैर दोस्तों, इस मर्डर केस को लेकर पंजाब पुलिस का कहना है उनकी जांच पूरी हो चुकी है, उनकी इन्वेस्टिगेशन पूरी हो चुकी है। 1850 पेज की चालान वो पेश कर चुके हैं। वहीं पर सिद्धू मूसेवाला के माता-पिता का कहना है पुलिस अब तक सिर्फ खरीदे हुए कातिलों को पकड़ पाई है। सिद्धू मूसेवाला के साथ जिसकी दुश्मनी थी, जो असल साजिश करता है, गोल्डी बराड़, जो कि कनाडा में बैठा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, गोल्डी बराड़ जो कि कनाडा में बैठा हुआ है, अब तक पुलिस उसको ढूंढ नहीं पाई, उसको पकड़ नहीं पाई। उल्टा पंजाब पुलिस सिद्धू मूसेवाले का नाम गैंगस्टरों से जोड़कर उनके जख्मों को कुरेद रही है। सिद्धू मूसेवाला के माता-पिता का ये कहना है। दोस्तों, सिद्धू मूसेवाला को उसी के गांव जौहर के में गोली मारा गया था। जिस जगह पे गोली मारा गया था, आज उसके माता-पिता उस जगह पर पहुंचते हैं। उस जगह को देखकर माँ भावुक हो जाती है, रोने लगती है। फिर उस जगह पर बेटे को जिस जगह पे गोली मारा गया था वहाँ पर मत्था भी टेकती है, मत्था टेक कर रोने लगती है। उसी के साथ में पूरा जवाहर के गांव बल्कि पूरा पंजाब सिद्धू मूसेवाला को श्रद्धांजलि दे रहा है और जवाहर के गांव में श्रद्धांजलि का एक बड़ा सा कार्यक्रम भी आयोजन किया गया था। अब आते हैं लॉरेंस बिश्नोई पर। दोस्तों, लॉरेंस बिश्नोई जिसके ऊपर 50 से ज़्यादा मामला दर्ज है, उनमें से कुछ मामला मर्डर से जुड़ा हुआ है, कुछ मामला वसूली से जुड़ा हुआ है। एक रिपोर्ट के मुताबिक लॉरेंस बिश्नोई का 500 से ज़्यादा शार्प शूटर भारत में और भारत के बाहर काम करते हैं उसके अंडर में। दोस्तों, आप लोगों को पता होगा लॉरेंस बिश्नोई सलमान खान को मारना चाहता था। जानते हैं क्यों मारना चाहता था?
दरअसल लॉरेंस बिश्नोई जिस समाज से आता है, बिश्नोई समाज से, उस बिश्नोई समाज में काले हिरन को पूजा जाता है, काले हिरन की पूजा होती है। सलमान खान ने काले हिरन को मार दिया था, इसीलिए लॉरेंस बिश्नोई सलमान खान के पीछे पड़ा हुआ था, बिल्कुल संकल्प बना लिया था किसी भी तरह से लॉरेंस बिश्नोई सलमान खान को मारना चाहता था। अब आते हैं दोगले मीडिया पर, कुछ दोगले हिंदूवादी संगठनों पर। जो दोगले मीडिया हिंदूवादी संगठन मुसलमानों को ब्लेम करते हैं, ये बोलते हुए कि मुसलमानों में सर तन से जुदा करने का हुक्म दिया गया है, कुरान में लिखा हुआ है। दोगले चरित्र के मीडिया, दोगले चरित्र के लोग ये बताएं, एक काले हिरन के लिए, एक जानवर के लिए लॉरेंस बिश्नोई सलमान खान को मारना चाहता था। भले ही वो लॉरेंस बिश्नोई सलमान खान को मार नहीं पाया, वो अलग बात है। वहीं पर मुसलमानों के नबी के शान में, पूरे कौम के नबी के शान में गुस्ताखी होता है और कोई अगर गलत इंसान हथियार उठा लेता है, जो कि बिल्कुल सरासर गलत है, उनको फांसी होना चाहिए। लेकिन गोदी मीडिया और हिंदूवादी संगठन इस बात को लेकर नफरत फैलाएंगे। खैर दोस्तों, जय हिंद।